हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel book hive educator पर। तो आज हम लोग 27 जून के CURRENT AFFAIRS के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। तो इसमें जो सबसे पहला प्रश्न है वो है कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने राज्य में गौ पालन को लाभप्रद बनाने, गोबर प्रबंधन और पर्यावरण सुरक्षा के लिए GODHAN NYAYA YOJANA की शुरुआत की है? तो दोस्तों जो इसका सही आंसर है वो है आपका छत्तीसगढ़। तो अगर हम इसके एक्सप्लेनेशन की बात करें तो छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने पशुपालन को व्यावसायिक रूप से लाभदायक बनाने, मवेशियों द्वारा खुले में चराई को रोकने, सड़कों पर आवारा पशुओं की समस्या को हल करने और पर्यावरण संरक्षण के लिए राज्य में GODHAN NYAYA YOJANA की शुरुआत करने की घोषणा की है। उन्होंने कहा कि राज्य में पशुपालकों के वित्तीय हित की रक्षा के लिए GODHAN NYAYA YOJANA एक कारगर कदम साबित होगी। तो चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो जो अगला प्रश्न है वो है कि साल 2023 में होने वाले महिला विश्व कप फुटबॉल के लिए ऑस्ट्रेलिया और किस देश को संयुक्त मेजबानी मिली है? तो दोस्तों जो इसका सही उत्तर है वो होगा न्यूजीलैंड। तो 2023 में होने वाले महिला फुटबॉल वर्ल्ड कप की मेजबानी ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड को मिल गई है। जापान पहले ही इस टूर्नामेंट की मेजबानी से पीछे हट गया था। इसके बाद ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड की दावेदारी काफ़ी मजबूत हो गई थी। फीफा ने कहा कि ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड न्यूजीलैंड के फुटबॉल फेडरेशन को 35 वोटों में से 22 वोट हासिल हुए, जिससे वो इस टूर्नामेंट की मेज़बानी लेने में सफल हो सके। तो चलते हैं अब अगले प्रश्न की तरफ। तो जो अगला प्रश्न है वो है कि भारतीय रेलवे ने बड़ा फैसला लेते हुए सभी नियमित मेल एक्सप्रेस और यात्री ट्रेन सेवाओं के साथ उपनगरीय ट्रेन कितने तारीख तक रद्द की है? तो दोस्तों अगर हम इसकी बात करें तो इसका आंसर जो है सो 12 अगस्त होगा। तो इसके एक्सप्लेनेशन की बात करें तो एक्सप्लेनेशन क्या है कि कोरोना के लगातार बढ़ रहे मामलों को देखते हुए रेलवे ने सभी रेगुलेटेड ट्रेनों को रद्द कर दिया है। रेलवे बोर्ड ने गुरुवार को कहा कि सभी नियमित मेल एक्सप्रेस और यात्री ट्रेन सेवाओं के साथ उपनगरीय ट्रेन 12 अगस्त तक रद्द रहेंगी। उन्होंने बताया कि सभी स्पेशल ट्रेनें चलती रहेंगी। इससे पहले रेलवे ने 30 जून तक सभी ट्रेनों को रद्द किया था। तो चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो अगला प्रश्न है, केंद्र सरकार ने हाल ही में तमिलनाडु में सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्योग क्षेत्र के लिए कितने करोड़ रुपए का आवंटन किया है? तो जो इसका सही आंसर है वो होगा आपका 4125 करोड़ रुपए। तो केंद्र सरकार ने तमिलनाडु में सूक्ष्म लघु और मध्य उद्यम क्षेत्र में नई जान फूंकने के लिए 4125 करोड़ रुपए का आवंटन किया है। यह राशि तमिलनाडु के कुल आवंटित कुल आवंटन का 10% है। उन्होंने यह भी कहा कि राज्य में इस योजना से कारगर तरीकों को लागू किया जा रहा है। इससे पहले उन्होंने एक सौ छियासठ करोड़ रुपए लागत की पिल्लूर जल आपूर्ति योजना की आधारशिला रखी थी।
तो चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो अगला प्रश्न है, किस राज्य सरकार ने हाल ही में गतिविधि आधारित एक विशेष शिक्षा पहल एक टू खेलो एक टू पढ़ो शुरू करने की घोषणा की है? तो जो इसका सही उत्तर है दोस्तों वो होगा त्रिपुरा। तो त्रिपुरा सरकार ने गतिविधि आधारित एक विशेष शिक्षा पहल एक टू खेलो एक टू पढ़ो शुरू करने की घोषणा की है। नई योजना को व्हाट्सएप या एसएमएस सेवाओं के माध्यम से प्रैक्टिकल सीखने की गतिविधियों और गेम के संदेश पर केंद्रित ऑडियो और वीडियो सामग्री को प्रसारित करके छात्रों को पढ़ाई में व्यस्त रखने के उद्देश्य से यह योजना शुरू किया गया है त्रिपुरा सरकार के द्वारा। तो चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो अगला प्रश्न है, माली गणराज्य ने एनटीपीसी को कितने मेगावाट क्षमता वाले सोलर पार्क के विकास के लिए परामर्श योजना का अनुबंध दिया है? तो जिसका सही उत्तर है वो है 500 मेगावाट। तो सार्वजनिक क्षेत्र की एनटीपीसी ने 24 जून 2020 को कहा कि उसे माली गणराज्य से 500 मेगावाट क्षमता के सौर पार्क विकास करने के लिए परामर्श परियोजना का अनुबंध मिला है। यह अनुबंध 500 मेगावाट क्षमता के सौर पार्क माली गणराज्य में विकसित करने के लिए है। ऊर्जा मंत्री आर के सिंह भी अंतर्राष्ट्रीय सौर संघ के अध्यक्ष भी हैं। इससे पहले इससे पहले टोगो गणराज्य ने अपने देश में दो मेगावाट क्षमता के सौर पार्क के विकास में पीएमसी सहायता के लिए एनटीपीसी को इसी तरह से शामिल किया था। तो चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। जो अगला प्रश्न है वो है कि किस देश की इस्लामिक रिवॉल्यूशनरी गार्ड कॉर्प्स की घोषणा है कि वह अगले साल मार्च तक हिंद महासागर में अपना स्थायी सैन्य अड्डा स्थापित करेगा? तो दोस्तों जो इसका सही उत्तर है वो है ईरान। तो ईरान की इस्लामिक रिवॉल्यूशन गार्ड कॉर्प्स ने घोषणा की है कि वह अंतर्राष्ट्रीय जल में अपनी उपस्थिति का विस्तार करने के लिए हिंद महासागर में एक स्थायी आधार स्थापित करने की योजना बना रही है। तो चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो जो अगला प्रश्न है वो है आपका कि केंद्र सरकार ने हाल ही में कितने करोड़ रुपए के पशुपालन बुनियादी ढांचा विकास फंड की स्थापना को मंजूरी दी है? तो अगर हम बात करें कि ए एच कि A H I D F का मतलब क्या है, तो दोस्तों इसका मतलब है animal husbandry infrastructure development fund. तो इसके अंतर्गत तो इसके प्रोत्साहन के लिए हमारी सरकार के द्वारा तकरीबन पैंतीस हजार करोड़ रुपए का आवंटन किया गया है।
तो चलते हैं हम लोग अगले प्रश्न की तरफ। तो जो अगला प्रश्न है वो है कि किस राज्य ने कोरोना के दौरान मुख्यमंत्री दूरवर्ती शिक्षा कार्यक्रम के तहत स्कूली बच्चों को बेहतर शिक्षा की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम उठाया है? तो दोस्तों जो इसका सही उत्तर है वो है आपका हरियाणा, कि हरियाणा सरकार ने कोरोना के दौरान मुख्यमंत्री दूरवर्ती शिक्षा कार्यक्रम के तहत स्कूली बच्चों को बेहतर शिक्षा की दिशा में एक और महत्वपूर्ण कदम उठाया है। सरकार ने रिलायंस जियो टीवी के साथ इसके लिए समझौता किया है। सरकार के अनुसार जियो टीवी के साथ किए गए करार के तहत एकजुट एक तहत एजुसेट के चारों चैनल अब जियो के प्लेटफॉर्म पर निःशुल्क उपलब्ध होंगे। नई पहल से विद्यार्थी टीवी, लैपटॉप, डेस्कटॉप, टैबलेट व मोबाइल के माध्यम से एजुसेट के चारों चैनल देख सकेंगे। तो दोस्तों अब हम सत्ताईस जून में देश दुनिया के कुछ ऐतिहासिक घटनाओं के बारे में चर्चा करेंगे। तो 27 जून को ही सोलह सौ तिरानवे में लंदन में महिलाओं की पहली पत्रिका लेडीज़ मरकरी का प्रकाशन हुआ। अठारह सौ अड़तीस में राष्ट्रगीत के रचयिता बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय या चटर्जी कह लो का जन्म हुआ। अठारह सौ सड़सठ में बैंक ऑफ कैलिफोर्निया का संचालन शुरू हुआ। अठारह सौ तिरानवे में सिख साम्राज्य के संस्थापक पंजाब के महाराजा रणजीत सिंह का निधन हुआ, जिनकी राजधानी लाहौर होती थी। 1914 में अमेरिका ने इथोपिया के साथ वाणिज्य संधि पर हस्ताक्षर किए। 1940 में सोवियत सेना ने रोमानिया पर हमला किया। उन्नीस में ब्रिटेन की मेडिकल रिसर्च काउंसिल की एक रिपोर्ट में बताया गया कि धूम्रपान की वजह से फेफड़ों का कैंसर हो सकता है। उन्नीस में तीन मूर्ति भवन को नेहरू संग्रहालय बना दिया गया। उन्नीस सौ सड़सठ में लंदन के एनफील्ड में विश्व का पहला एटीएम स्थापित किया गया। उन्नीस सौ सड़सठ में ही भारत में निर्मित पहले यात्री विमान एच एस सेवन फोर्टी एट को इंडियन एयरलाइंस को सौंपा गया। उन्नीस सौ इक्यानवे में यूगोस्लाविया की सेना ने स्लो <clears throat> स्लोवेनिया के स्वतंत्र होने के 48 घंटे के भीतर ही इस छोटे देश पर हमला कर दिया। 2002 में जी एट देश परमाणु हथियार नष्ट करने की रूसी योजना पर सहमति हुई। 2003 में अमेरिका में समलैंगिकता पर प्रतिबंध रद्द किया गया। 2005 ब्रिटेन ने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में भारत की वीटो रहित स्थायी सदस्यता का समर्थन किया। 2008 में माइक्रोसॉफ्ट कॉरपोरेशन के चेयरमैन बिल गेट्स ने अपने पद से इस्तीफा दिया। 2008 में भारत और पाकिस्तान ने ईरान गैस पाइपलाइन परियोजना को चालू करने में आ रही बाधाओं को दूर किया।
2008 में 1971 की लड़ाई में भारतीय सेना की पाकिस्तान के खिलाफ विजय में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाले पूर्व थल सेना अध्यक्ष सैम मानेकशॉ का निधन हुआ। तो दोस्तों, ये हमने 27 जून के CURRENT AFFAIRS और इतिहास के बारे में पढ़ा। अब हम अगली वीडियो में मिलेंगे अगले CURRENT AFFAIRS के साथ। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। धन्यवाद।